क्रिस्पी डोसा आयाना मुह में पानी तो चलिए बनाते हैं तो लेना है घर के नॉर्मल साइज की एक कटोरी उड़त दाल और तीन कटोरी चामल उसके साथ एक टीस्पून मेथी दाना ये मेथी दाना ना डोसी को क्रिस्प करेगा लेकिन अगर आप डोसा सौट पसंद करते हैं तो मेथी दाना के साथ एक मुच्छी पोहा भी एड़ कर सकते हैं अच्छा उड़त दाल और चामल को भीगोना भी अलग-अलग है और पीसना भी अलग-अलग ही है अब इस बैटर को रख दीजिए ओवरनाइट फर्मेंट होने के लिए फर्मेंट होते ही ये घोल हो ज लेकिन पहले सब्सक्राइब